So hey guys welcome back to the video. यहाँ पर हम बात करने वाले हैं हमारे Ultimate Arena Achievement की, वो आप कैसे कंप्लीट करोगे इजीली। फटाफट से चलते हैं हम अपने अचीवमेंट में एंड यहाँ पर आपको मैचेस वाले ऑप्शन में दिख जाएगा एक अचीवमेंट Ultimate Arena, ठीक है। तो इसमें आपको तीन मिशंस मिलते हैं। पहला है आपका कि आपको दस बार Ultimate Arena Mode जीतना है। उसके बाद है आपको एक लाख जो टोकन्स आपको मिलते हैं गेम के अंदर वो स्पेंड करने हैं एक लाख। एंड उसके अलावा थर्ड मिशन है हमारा बीस एनिमीज आपको किल करने हैं। तीनों मिशंस में से बस जो एक लाख टोकन्स वाला है वो मिशन थोड़ा सा बोरिंग है, हार्ड नहीं कहना चाहूँगा क्योंकि आपको पता ही है तीनों मिशंस बहुत ईजी हैं। तो हम सेलेक्ट करेंगे हमारा एरिना में Ultimate Arena जो कि न्यू मोड आया है। इसमें आप दोनों सेलेक्ट कर लेना, लिविक भी रेंगल भी, जिससे कि आपकी फटाफट से लॉबी लग जाए। स्कोर ही खेलना पड़ेगा आपको और कोई सा आप नहीं खेल सकते, तो आपको फटाफट से कर देना है चालू। इतने मैच चालू रहा है, फटाफट से चैनल को कर दो सब्सक्राइब। ये जो रेड बटन है सब्सक्राइब का इसे दबा दो एंड ये जो बेल आइकन है इसे ऑल पे कर दो, जिससे आप कोई भी वीडियो मिस ना करो। तो हम आ चुके हैं, हमारा मैच हो चुका है चालू। अब जैसे ही आप आते हो मैच के अंदर तो यहाँ पर आपको मिलते हैं साढ़े सात सौ टोकन, खुद से ये देते हैं। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले क्या खरीदना है, स्कॉर्पियो। अगर आपको मैच जीतना है तो आप स्कॉर्पियो खरीद लेना, पी नाइन्टी टू से ज़्यादा बेस्ट है। अब मैं आपको इसका एक मेन रूल बता देता हूँ कि इसमें ना आपको चार बार जीतना पड़ता है, ठीक है। ऑब्जेक्टिव क्या है कि आपको चार बार जीतना है या फिर चार बार आपको हारना है। जब भी कोई सी भी टीम चार कर लेगी पूरे अपने कंप्लीट, वो टीम जीत जाएगी या फिर वो टीम हार जाएगी। तो आपके पास चार मौके हैं, ठीक है। एंड यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर इसमें एक छोटा सा ग्राउंड होता है, इसमें आप जाओगे तो किल कर लेना एनिमी को। तो जो बीस एनिमीज आप किल करोगे वो आपका काउंट होता रहेगा। ज़रूरी नहीं है कि एक मैच में कंप्लीट करो, आप कितने भी मैचेस ले सकते हो कोई से भी मिशंस के लिए। तो यहाँ पर आपको दस बार जीतना है। एंड यहाँ पर देखो बंदा ये है, इसे मार भी सकते हो आप, तो आपका एक किल जो है वो काउंट हो जाएगा, चाहे आप पूरा मैच जीतो या ना जीतो, कोई दिक्कत नहीं होती उसमें। तो पहला मिशन था हमारा कि आपको दस बार जीतना है। तो जीतना तो मतलब यही है कि आपको पूरा मैच जीतना पड़ेगा दस बार, तब जाके कंप्लीट होगा। सेकंड मिशन था हमारा कि आपको बीस एनिमीज मारने हैं। तो यहाँ पर ग्राउंड में आपको चार चार बार मिलेंगे एनिमीज, तो आप उनमें से किसी को भी किल करते रहना करते रहना। काफ़ी मैचेस खेलने के बाद आपके बीस किल भी कंप्लीट हो जाएंगे। एंड जो हमारा थर्ड मिशन था एक लाख टोकन्स को स्पेंड करने वाला, वो ये है कि जैसे ही आपका एक मैच कंप्लीट होता है तब आपको थोड़े से टोकन्स ये खुद से देते हैं, ठीक है। इसमें आपके जितने राउंड्स बढ़ते रहेंगे उतने आपको टोकन्स मिलते रहेंगे। देखो जैसे कि मेरे को मिल चुके हैं तेरह सौ पचास टोकन। अब एक बात और, अगर आप हारते हो तब भी आपको इतने टोकन्स मिलते हैं, अगर आप जीतते हो तब भी आपको इतने टोकन्स मिलते हैं। लेकिन हारने पर बेनिफिट ज़्यादा है। अगर आप शुरू के मैचेस हारते हो तो क्या होता है मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे कि यहाँ पर मैं नेड मार रहा था, जैसे कि मेरी टीम हारे लेकिन विक्ट्री फिर भी हो जाती है, हमारे हो जाते हैं दो। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे को कितने मिल गए, बाईस सौ पचास टोकन और मिल चुके हैं। यानी कि आपको दो, अभी तो दो ही राउंड हुए हैं तब भी मेरे को चार हज़ार के आसपास मिल चुके हैं। यहाँ मैं फटाफट से परचेस कर लूँगा, मतलब स्पेंड कर लूँगा, सारी आइटम खरीद लूँगा। आपको भी यही करना है, फटाफट से कोई भी अड़ंगा खरीद लेना है। मैं दो नेट दो मोली स्मारे खरीदता हूँ क्योंकि मेरे को अपनी टीम हरवानी है शुरू में ओनली। जैसे कि अब थर्ड राउंड है, तो थर्ड राउंड अगर हम हारते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है। जैसे कि मैंने आपको बताया, या तो सामने वाली टीम चार बार जीत जाए या आप चार बार जीत जाओ, तभी जाके ये मैच खत्म होगा, वरना नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जैसे कि मैंने अपने टीममेट को मारा, अब लास्ट बंदा बचा हमारे टीममेट का, जिसकी पेटी बन चुकी है। पीछे से आया बंदे ने आवाज़ भी नहीं करी हल्की सी भी, ठीक है। तो यहाँ पर हम डिफीट हो चुके हैं, यानी कि हमारा एक राउंड और बढ़ चुका है। अगर आप पॉइंट्स देखोगे ना तो इस वाले राउंड में मेरे को पॉइंट्स देखो ज़रा कितने मिलते हैं। मेरे को मिले हैं फिर से बाईस सौ पचास पॉइंट्स। मेरे कहने का मतलब ये है कि आप जितने राउंड ज़्यादा खेलोगे टोटल मिला के उतना ही फ़ायदा है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमारा जो सेकंड राउंड था वो भी हम हार चुके हैं एंड यहाँ पर पॉइंट्स कितने मिलेंगे मेरे को, तैंतीस सौ पॉइंट्स और मिल गए, जो कि है हमारा राउंड फोर, यानी कि टोटल आठ राउंड होते हैं। आप चार जीत जाओ या फिर आप चार हार जाओ, तो फ़ायदा यही है कि आप पहले दो शुरू के हार जाओ, उसके बाद दो जीतो, फिर आप एक हार जाओ, फिर लगातार दो जीत जाओ, जिससे कि ये मैच थोड़ा बड़ा हो जाए एंड आपके जो पॉइंट्स रैंकिंग है वो आपको हर बार बढ़ के मिले पॉइंट्स। अब यहाँ पर हमारा जो पांचवा राउंड था वो भी हम जीत चुके हैं एंड यहाँ पर मेरे को सत्ताईस सौ पॉइंट्स और मिल चुके हैं अगेन। अब मैंने आपको बताया था कि अगर आप हारते हो तो ज़्यादा पॉइंट्स मिलते हैं, अगर आप जीतते हो तो थोड़ा सा कम मिलते हैं। अब ये है हमारा छठा राउंड। जब मेरे जैसे टीममेट टीम में हो तो आपकी जीतने की पॉसिबिलिटी बिल्कुल ख़त्म हो जाती है, क्योंकि मैं खुद ही हरवाना चाहता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो मैं उसे ईजिली मार सकता हूँ, लेकिन मैं मारूंगा नहीं, मैं मरूंगा उल्टा उसे, ठीक है, क्योंकि मुझे राउंड को आगे बढ़ाते जाना है। अब ये छठा राउंड था एंड मेरे को पॉइंट्स देखो ज़रा कितने मिलते हैं, सत्ताईस सौ पॉइंट्स मुझे और मिल गए। यानी कि आपको अगर आप ऐसे राउंड्स बना लेते हो, छः या फिर सात राउंड तक चले जाते हो, तो आपको एक मैच में गारंटीड टेन थाउजेंड प्लस पॉइंट्स मिल जाते हैं, ठीक है। लेकिन ध्यान रखना जब आपको पॉइंट्स मिलते हैं तो उन्हें आपको स्पेंड भी करना है। कोई भी ऊट पड़ंग चीज़ें खरीद लेना, पूरा बैकपैक अपना भर लेना, कोई दिक्कत आपको नहीं होगी। अब यार देखो चौथा जो राउंड है वो हमारा बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो भी जीतेगा वो जीत ही जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको टोकन्स नहीं मिलते चौथे राउंड में, ठीक है। तो अगर आपको चौथा राउंड जीतना है तो आप जीत भी सकते हो, हारना है तो आप हार भी सकते हो, वो आपकी मर्जी है। अगर आपको किल करनी है तो चौथे राउंड में किल निकाल लो या फिर विन कर लो अगर आपका विन का मिशन रह रहा है, ठीक है। टोकन का सीन यही रहता है कि आप शुरू के छः राउंड तक आराम से आप जीत सकते हो या हार सकते हो, वो आपकी मर्जी है, ठीक है। तो मैंने आपको बता दिया कि अगर आप हारते हो तो आपको ज़्यादा पॉइंट्स मिलते हैं। ऐसे करके आप बहुत इजीली अपना ये अचीवमेंट कंप्लीट कर सकते हो। पसंद आए वीडियो तो प्लीज़ लाइक कर देना, कमेंट करके बताओ ये अचीवमेंट कैसा है। So thanks for watching this video, मिलेंगे अगली वीडियो में। Bye bye, love you all.